राजपुर चुंगी इलाके में मकान का छज्जा भरभरा कर गिर गया। छज्जा गिरने से चीख पुकार मच गई। हादसे में कई लोग घायल भी हो गए।
थाना सदर राजपुर चुंगी शहीद नगर में ईडब्ल्यूएस मकान का छज्जा भरभरा कर गिर गया। छज्जा जर्जर था। छज्जे के ऊपर एक युवक खड़ा था। युवक भी छज्जे के मलबे के साथ नीचे आ गया। नीचे कई लोग खड़े थे। छज्जा गिरने से चीख पुकार मच गई। छज्जे के मलबे से कई लोग घायल हो गए हैं। एक ग्राहक भी घायल हुआ है, दुकानदार का पुत्र भी घायल हुआ है। इसके अलावा कई अन्य लोग भी घायल हुए हैं। आनन फानन में घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया। दरअसल एडीए के द्वारा शहीद नगर में मकानों का निर्माण कराया गया था। ईडब्ल्यूएस मकानों में अधिकांश गरीब लोग रहते हैं, जो अपने मकानों की मरम्मत भी नहीं करा पाते। अधिकांश सभी मकान जर्जर अवस्था में पहुँच गए हैं। जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक है, वे तो अपने मकानों की मरम्मत करा लेते हैं, लेकिन जो गरीब हैं, रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं, उनके मकानों की हालत बेहद जर्जर है। यदि मकानों के अंदर भी झाँक कर देखा जाए तो छत भी गिरासू ही नजर आती है। ऐसे गिरासू मकानों में, जर्जर मकानों में तमाम लोग रहने को मजबूर हैं। पैसे के अभाव में मकान की मरम्मत नहीं करा पाते हैं। ऐसे में सरकार को ही इनका ध्यान रखना होगा। Rakesh Kanaujia, Sea News, Agra.